डॉक्टर मुकुल, अब आगे बढ़ते हुए थोड़े घुटनों पर बात करते हैं, नीज़ पर। आ, एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो मिथ भी है, कई लोग कहते हैं, क्या running घुटनों के लिए बुरा होती बुरी होती है? Is running bad for your knees?
I mean if your knees are already, अगर आपके घुटनों में पहले से थोड़ा सा Arthritis है या अगर आप घुटनों की किसी प्रॉब्लम से पहले से ही जूझ रहे हैं, then I would not advise you for running.
हम्म। ठीक है, ठीक है।
But if you are active, if you are like into fitness, and if you are into uh, somebody who is into running, into running half marathons or who is into that kind of, then that preparation is very important.
hmm. हाँ। बिल्कुल। Right.
It is not like you cannot run.
हाँ।
You can run, but then you have to be smart enough to know कि what, uh, कि आपको क्या चीज़ ऐसी है जो कल को परेशान कर सकती है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
So running is bad if you have bad knees, but if you have good knees, running is rather good for you.
ठीक है। हाँ। ठीक है। अ, अब जैसे I guess problem कहाँ होती होगी अगर एक बंदा फॉर एग्जांपल जो ऑफिस में काम करता है, कल को जाके वो running करना शुरू करता है, एकदम से वो बहुत ज़्यादा running कर लेता है, तो वुड that be problematic कि आपको एक्सपोजर नहीं है पहले से running का और आपने एकदम से जाके अपना वर्कलोड बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया?
Yes, yes. Yes, yes. ये इसके लिए एक बड़ी स्पेसिफिक टर्म है, हम लोग इनको बोलते हैं वीकेंड वॉरियर्स।
हाँ, हाँ।
तो इसमें होता क्या है कि हम एकदम से we get probably charged up, हमारे को लगता है कि now we have to take charge of our health and we have to start, and what we'll do from the next days we gonna run like hell.
हाँ। हाँ। हाँ।
इसमें दिक्कत ये आती है कि जब शरीर को उस चीज़ की आदत नहीं थी और आपने शरीर से एकदम से ऐसा काम कराना शुरू कर दिया, you are gone into a like a unaccustomed activity for that body.
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
So even though in the heat of that moment आपको लगा कि नहीं, I am doing very great, I am very good, ये तो मैं कर सकता हूँ, but in the next couple of days your body will start giving you signs कि आपने जो ये किया ये इतना जल्दी नहीं करना चाहिए था, <laughs> थोड़ा सा रुक के करना चाहिए था।
hmm, हम्म। हम्म। Right, right. हाँ, हाँ, हाँ।
तो this becomes like I would say again an overuse injury.
ठीक है, ठीक है, ठीक है। आ, हमने कहा था कि आपने कहा था कि अगर आपकी नीज़ में प्रॉब्लम है तो फिर running आपको अवॉइड करनी चाहिए। तो क्या नॉन कॉन्टैक्ट एक्सरसाइज जैसे cycling या swimming वो एक अच्छा ऑल्टरनेटिव ऑप्शन होगा?
Yes, कोई भी uh, इंसान जिसको घुटनों में या कोई भी वेट बेयरिंग जॉइंट है जैसे हमारे हिप्स है, अगर उसमें Arthritis की प्रॉब्लम जिसके कारण उनको चलने में दर्द होता है या स्टिफनेस रहती है, उनके लिए cycling is a very good exercise, swimming is a very good exercise because swimming will stress both your heart and your entire upper entire body.
हाँ। हाँ। हाँ।
तो swimming is a very good exercise provided if you are not scared of the water and if you are wanting to learn swimming, swimming is a very good exercise.
Entire body है।
The other thing is, uh, patients काफ़ी हमसे ये पूछते हैं कि डॉक्टर साहब हमारे को तो घुटनों में Arthritis है तो हमारे को तो चलना भी मना किया हुआ है।
हम्म।
I would like to say कि इसमें ऐसा नहीं है कि आपको चलना मना है।
हाँ।
Arthritis एक ऐसी बीमारी है जो कि जब एक बारी शुरू हो जाए तो उसका एक तरह से ना धीरे धीरे करके वो बढ़ती जाएगी।
हाँ। ठीक है।
सैडली अभी तक हमारे पास Arthritis का कोई क्योर नहीं है कि हम क्या वो उस बीमारी को रिवर्स कर सकते हैं। सैडली नो बट वो बीमारी बढ़ती जाएगी।
हम्म।
बट ऐसा नहीं है कि आज अगर आपको Arthritis की बीमारी ने पकड़ा डायग्नोसिस दिया है तो ऐसा नहीं है कि आपका एक या दो साल में हो जाएंगे जोड़ खराब बिल्कुल के बिल्कुल।
हम्म।
It is a slow process which जो सालों साल चलती है।
हम्म।
बट बीच बीच में इसमें क्या होता है कि बीच बीच में इसमें हम फ्लेयर अप्स आते हैं। फ्लेयर अप्स लाइक कि एकदम से जो दिक्कत है वो बढ़ जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो एक लंबी बीमारी है जिसमें बीच बीच में थोड़े बहुत उतार चढ़ाव आएंगे।
हम्म। ठीक है।
उस टाइम पे जब पेशेंट तंग हो जाता है उस टाइम पे हम उनको थोड़ी सी एक्टिविटी मॉडिफिकेशन की सलाह देते हैं कि इस टाइम पे आप थोड़ा वॉकिंग कम रखें।
हम्म।
अगर आपको दर्द बहुत ज़्यादा है, दिक्कत ज़्यादा है, तो थोड़ा सा सपोर्ट जैसे कि नी कैप हो गया।
हाँ।
बाकी the most important thing for this बीमारी इज़ एजुकेटिंग द पेशेंट कि ये बीमारी ऐसी नहीं है कि आप इसके ये नहीं कर सकते, इसमें वो नहीं कर सकते, but certain things are surely कि आप इन चीज़ों को अगर अवॉइड करेंगे, like running, like repeated stairs climbing, चौंकड़ी मार के बैठना या कुकड़ू बैठना, जो कि हमारे एक तरह से इंडियन प्रैक्टिसेस में बहुत फेयरली कॉमन है, अगर हम इन एक्टिविटीज़ को थोड़ा सा मिनिमाइज़ कर दें तो ये जो रिपीटेड अटैक्स आएंगे उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी।
ठीक है। हम्म। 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 ठीक है, ठीक है। अगर किसी को पता नहीं कि Arthritis होता क्या है, उनके लिए आप थोड़ा सा समझ समझा दीजिए।
ओके सो Arthritis अभी हम अगर बात करें तो Arthritis दो शब्दों का बना है, आर्थ्रो, आर्थ्रो का मतलब जोड़ एंड आइटिस, आइटिस का मतलब इन्फ्लेमेशन।
हाँ। हाँ।
इवन दो हम इसको बोलते हैं जोड़ों की इन्फ्लेमेशन, बट एक्चुअल में ये वर्ड है आर्थ्रोसिस, बिकॉज जो Arthritis है उससे ये मतलब लगता है कि जोड़ों में इन्फ्लेमेशन हो गई।
हम्म। हम्म।
इन्फ्लेमेशन का मतलब सूजन आ गई है।
ठीक है।
सूजन आने के कई कारण होते हैं, बट जो ये Arthritis है ये भी जैसे कि एज के साथ एक डीजनरेटिव वेयर एंड टीयर हो रहा है, बट इसका मतलब ये नहीं कि उम्र के साथ है तो सबको होगा।
हम्म। कई लोगों को जेनेटिक्स भी।
कुछ लोग, हाँ, कुछ इसमें बहुत सारे फैक्टर्स प्ले करते हैं, जैसे कि जेनेटिक्स हो गए, फिर जो हमारा फीमेल जेंडर है उनमें ये बहुत कॉमन है, प्रॉबेबली इसमें इसका मतलब हार्मोन्स का भी रोल है, ठीक है।
हाँ। हाँ। अच्छा। महिलाओं में ज़्यादा कॉमन है। हाँ, हाँ।
फिर अगर आप ओवरवेट हैं, वज़न ज़्यादा है, तो आपके नीचे वेट बेयरिंग जॉइंट्स हैं, हिप्स हैं, नीज़ हैं, उनको ज़्यादा लोड सस्टेन करना पड़ेगा, तो उस लोड को सस्टेन करने के लिए जल्दी वेयर आउट हो सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अगर आपकी सेडेंट्री लाइफस्टाइल है तो जो आपकी मसल्स हैं उन जॉइंट्स के अराउंड, अगर वो इतने एक्टिव और इतनी स्ट्रेंथ, इतनी ताकतवर नहीं है, तो वो भी उन जॉइंट्स का लोड को सपोर्ट नहीं कर पाती हैं, तो उसके कारण भी Arthritis बढ़ सकता है।
हम्म। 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 बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
कोई पुरानी चोट लगी हो जो कि नेग्लेक्ट हो गई हो या प्रॉपरली ट्रीट ना करी गई हो, उसके कारण भी Arthritis हो सकता है।
हम्म।
तो Arthritis can have lot of causes, but the main thing is the degenerative wear and tear which can which जो बाद में जाके दिक्कत कर सकती है, बट इट अगर दिक्कत करेगी भी तो it will be a very slow and steady process.
हम्म। हम्म। ठीक है। ठीक।